खैर एक tragedy आने वाली है ज्यादा तर लोगों को कोई tragedy तभी दिखती है जब वो एक धमाके के साथ होती है पर अगर आप संबेदन शील हैं तो आप इसे अपने चारों और होते हुए देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि हमने अचानक मिट्टी बचाओ अभियान के बारे में सोचा पिछले 26-27 साल से हम इस पर काम कर रहे हैं तो कुछ विश्विस तरिये संस्थान भविश्यवानी कर रहे हैं कि अगले 25-30 वर्षों में भारत में पीने के पानी की गंभीर समस्या होगी कई छोटी छोटी धाराएं और नाले जो आपने बच्पन में देखे थे वो पिछले 15-20 सालों में गायब हो चुके हैं वे बस सूख गए हैं ये कोई मजाक नहीं है इससे मानव जाती पर जबरदस्त पीड़ा आएगी भयंकर दुख जिस तरह से आप जमीन को संभाल रहे हैं अगले 15 साल बाद कोई मौनसूर नहीं होगा केवल तूफान आएंगे जबरदस्त बारिश होगी जो मिट्टी को पूरी तरह से बहा देगी पर्यावरन के स्तर पर और दूसरे तरीके से भी ऐसा लगता है कि हम अपने बच्चों के लिए एक रेगिस्तान छोड़ना चाहते हैं नकी एक सजीब दुनिया यही समय है कि हम इस बारे में कुछ करें अगर हम ऐसा नहीं कर सकते तो इनसान होने का कोई मतलब नहीं है तमिल नाडू में 6 करोड लोग हैं अगर उन्हें पता चले कि क्या करना जरूरी है तो सिर्फ पांच साल के समय में आप पूरे राज्य को हरा भरा कर सकते हैं आज भारत में ग्रीन हैंड स्लाम के एक प्रोजेक्ट पर चर्चा की जा रही है हमने एक जना ब्यान शुरू किया था और मैंने लोगों के दिमाग में पेड लगाने के लिए 6 साल बिताय थे वही सबसे कठिन जगा है मेरा विश्वास करें ये दुर्भाग्य की बात है कि 7 लाख पेड एक गिनिस रिकॉर्ड है मैं हर किसी को ये रिकॉर्ड तोड़ते देखना चाहता हूँ अगर आप तमिलनाडू में 11.4 करोड पेड लगाएंगे तो 33 फीसदी हर्याली होगी अगर आप अभी इसे ठीक नहीं करेंगे तो कुछ समय बाद ठीक करने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा पेड लगाने की बात मूल रूप से इसी लिए सामने आई क्योंकि हम मिट्टी को बचाना चाहते थे अगर किसान आत्महत्या कर रहे हैं तो ये जान लीजिए वजा बैंक नहीं बलकि जमीन है जमीन और भी ज्यादा कमजोर होती जा रही है हम बस पागलों की तरह धरती में जहर घोल रहे हैं मान लेजिए सभी कीडे जहर से प्रभावित हो गए और बड़ी संख्या में मर गए तो लाखों लोग मरेंगे कुछ ही समय में मैंने हजारों लोगों को लिया वो जो सांस बाहर छोड़ रहे हैं पेड उसे अंदर ले रहे हैं जो सांस पेड छोड़ रहे हैं लोग उसे अंदर ले रहे हैं इस अनुभव को लोगों तक पहुँचाना कि जिसे आप मैं समझते हैं वो आपके शरीर की सीमाओं के भीतर नहीं है वो उससे कहीं आगे है ये कोई विरोध नहीं है नहीं ये आंधोलन है ये जागरुकता बढ़ाने का अभियान है कि हमारी नदियां सूख रही है सभी जब मैं सभी कहता हूँ तो मेरा मतलब है पानी पीने वाले हर व्यक्ति को नदियों के लिए रैली जरूर करनी चाहिए ये यातरा क्यूं? शायद ये हमारे जीवनकाल में न हो पाए पर हमें समाधान के लिए अभी दिशात तै करनी होगी बारिश के रूप में जो पानी नीचे आता है हम उसे मिट्टी में नहीं डाल पा रहे हैं इसकी मूल वजा ये है कि मिट्टी में कोई जैविक पदार्थ नहीं है और पर्याप्त पेड पौधे नहीं है अगर हम ये 242 करोड पेड लगाएंगे तो जीलें भर जाएंगी कुएं भर जाएंगे सबसे बढ़कर वर्ष के ज्यादातर समय में मिट्टी नम रहेगी और ये जरूरी भी है इसलिए काविरी पुकारे शुरू किया गया है हमने जो शरीर धारण किया है वो मिट्टी ही है मिट्टी के समरित और अच्छे हुए बिना ये शरीर और दूसरे जीव अच्छे से नहीं जी सकते इसलिए पर्यावरण के लिए और जलवायू परिवर्तन के लिए सबसे महत्वपून बात ये है कि हमें इस बारे में एक जागरुक दृष्टी कोंड रखना होगा कि हम अपनी मिट्टी को कैसे संभालें अपनी मिट्टी को कैसे बहतर बनाएं और अपनी मिट्टी को कैसे फिर से जीवंत बनाएं कॉंशिस प्लानेट ने मिट्टी बचाओ अभियान शुरू किया है ताकि मिट्टी को फिर से जीवंत बनाने के लिए नीतियों में बदलाव किया जा सके इस अभियान के एक हिस्से के रूप में मैं 65 वर्ष का हूँ और मैं 30,000 किलोमीटर की यात्रा कर रहा हूँ मैं मोटर साइकल पर अकेला 30,000 किलोमीटर 24 देशों से होता हुआ यात्रा करूँगा ताकि नागरिकों का समर्थन मिल सके जिससे सरकारों को ये विश्वास हो सके कि इसमें लंबे समय तक निवेश करना फाइदे मंद है इसलिए ये बहुत जरूरी है कि दुनिया की हर सरकार की नीती में मिट्टी को जीवंत बनाना शामिल किया जाए हमें दुनिया में ये सभी को समझाना होगा कि मिट्टी एक धन है ये एक विरासत है जो हमें पिछली पीडियों से मिली है और हमें इसे आने वाली पीडियों तक जीवित मिट्टी के रूप में पहुँचाना होगा ये समय का ऐसा मोड है कि अगर आप अभी सही काम करते हैं तो अगले 15 से 25 वर्षों में हम इस थिती को काफी हद तक बदल सकते हैं और मिट्टी जीवन्थ हो सकती है पर अगर हम इसे और 30-40 साल तक इसी तरह आगे बढ़ने दें और 40 साल के बाद अगर हम इसे ठीक करने की कोशिश करें तो इसमें 1500 से 200 साल लग सकते हैं क्योंकि तब तक बायो डाइवर्सिटी का इतना नुकसान हो चुका होगा 21 मार्च से शुरू करते हुए 100 दिनों तक पूरी दुनिया को धर्ती के हर इंसान को मिट्टी की बात करनी चाहिए हमें हर जगा मिट्टी और मिट्टी बचाओ ही सुनाई देना चाहिए इससे ये होगा कि दुनिया की चर्चाओं में हमारे जीवन का सबसे महत्वपून पहलू यानि मिट्टी शामिल हो जाएगा ऐसा करने के लिए आप सभी को अधिक से अधिक लोगों तक पहुचना चाहिए इसे संभव बनाने के लिए दुनिया के कई नेता और प्रभावशाली लोग पहले से ही इस अभियान में भाग ले रहे हैं इसका हिस्सा बने, आईए इसे संभव बनाएं अबना के पीध दूली सारłe बनाने सयाओद करिक 270 एफ चैण दूली समेंकर बनाओ错ा जाली समीचर खौली सिराब करेंगी Let's make it happen! Let's make it happen! Let's make it happen!